नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू आकृति। आज मैं बहुत ही खूबसूरत प्लांट के ऊपर वीडियो लेकर आई हूँ, जिसका नाम है टैंगल्ड हार्ट। ये कई नामों से जाना जाता है, जैसे पिलो प्लांट, स्वीडिश आईवी। ये बहुत ही खूबसूरत इंडोर प्लस आउटडोर प्लांट है। ये प्लांट बहुत ही स्पीड ग्रोइंग प्लांट है, प्लस ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट भी है। इस प्लांट का नेटिव प्लेस साउथ अफ्रीका है, पर यह अपनी खूबसूरती के कारण पूरे वर्ल्ड में फ़ेमस है। इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल से बात करूँगी कि इस प्लांट की केयर कैसे करनी चाहिए, जिससे कि आपके गार्डन में ये पूरे साल हरा भरा और बुशी बना रहे। इस वीडियो में मैं ये भी बात बताऊँगी, बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है वो, कि इस प्लांट को इंडोर और आउटडोर कहाँ पे प्लेस किया जाए, क्योंकि इस प्लांट की प्लेस जो है बहुत इम्पोर्टेंट है। आई I mean mean, मैं ये बताऊँगी कि अगर आपने इस प्लांट को सनलाइट फुल सनलाइट में रखा और दूसरे उसी प्लांट के मदर प्लांट से डेवलप किया हुआ दूसरा प्लांट अगर आपने उसको सुबह की एक घंटे की धूप में या फिर शाम की जाते समय की एक घंटे की धूप में रखा तो दोनों प्लांट में क्या डिफरेंस आपको दिखेगा, पूरे वीडियो में मैं पूरे प्लांट के डिटेल के साथ आपको दिखाऊँगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, क्योंकि इस प्लांट का सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है वो प्लेस है। तो सबसे पहले मैं उस प्लांट को दिखाऊँगी जिसे मैंने फुल डे सनलाइट में रखा है। इसे डायरेक्ट सनलाइट मिलती है, कम से कम छः से सात घंटे की सनलाइट इसको सुबह से लेके शाम तक पूरे दिन ये सनलाइट में रखता रहता है। तब ये इसकी कंडीशन क्या है आप इस वीडियो में देख सकते हैं, इस प्लांट को आप देख सकते हैं। तो जैसा कि आप प्लांट को देख रहे हैं, जिस प्लांट को मैंने, इस प्लांट को मैंने फुल डे सनलाइट में रखा है, तो इसकी पत्तियाँ जो क्या होती है वो पीली पड़ने लगती है, इसकी पत्तियाँ छोटी होकर सिकुड़ने लगती है और धीरे-धीरे ये सूखने भी लगती है। इसकी जो शाइन है वो चली जाती है, बिल्कुल येलोइश पे दिखेंगी। इसकी जो तने हैं वो रेडिश में आ जाएँगे, पत्तियाँ सिकुड़ जाएँगी और उसकी जो खूबसूरती है इस पे नहीं दिखेंगी। और इसकी जो लीफ है, वैसे तो इसकी लीफ बहुत मोटी होती है, लेकिन आप फुल सनलाइट में रखेंगे तो इसकी लीफ जो है वो पतली पतली होते जाएँगी। और इसी प्लांट में आप दूसरे साइड, इसी प्लांट में आप देख सकते हैं दूसरे साइड कि थोड़ी-थोड़ी पत्तियाँ ग्रीन, थिक और बहुत ही अच्छा शाइन दिख रहा है। ये इसलिए हुआ क्योंकि जो पार्ट में इसको सनलाइट नहीं मिले, डायरेक्ट सनलाइट इसको नहीं मिला, वो पार्ट अच्छा से डेवलप हुआ। और जिस पार्ट को इसको बहुत ही ज़्यादा सनलाइट मिली उसकी जो पत्तियाँ सिकुड़ गई, छोटी हो गई और धीरे-धीरे अपने आप टूट के गिरने भी लगती है क्योंकि वो वीक हो जाती है।
तो इस प्लांट का प्लेस बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आप इसे डायरेक्ट सनलाइट ना दें। अगर आप इस प्लांट को सुबह की एक घंटे की सनलाइट देते हैं या शाम को जाते समय की एक घंटे की सनलाइट मिल जाए, ये दोनों में से किसी भी एक टाइम का सनलाइट अगर मिल जाए तो इस प्लांट की ग्रोथ बहुत ही खूबसूरत होगी। ये प्लांट एक सकलेंट फैमिली से है, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। जैसा कि आप इसकी पत्तियाँ को देखकर बता सकते हैं, इसकी पत्तियाँ बहुत मोटी होती है जिसमें पानी स्टोर रहता है। ये प्लांट इतना हार्डी है कि अगर आप एक हफ्ते पानी नहीं देंगे तो बहुत ही अच्छा चलता रहेगा, पर अगर ज़्यादा पानी दे देंगे तो ये मर जाएंगे। ये टैंगल हार्ट प्लांट जो है हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत ही खूबसूरत है। जब ऊपर से बास्केट से ये पत्तियां लटकते हुए दिखते हैं तो बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। इसके जो लीव्स होते हैं वो हार्ट शेप के होते हैं और एक दूसरे में उलझे हुए दिखते हैं, जिसके कारण इसे टैंगल्ड हार्ट के नाम से जाना जाता है। इसे आप कटिंग के थ्रू या सिंगल लीफ से भी ग्रो कर सकते हैं। ये एक ऐसा हार्डी प्लांट है कि अगर इसकी एक पत्तियां टूट करके आपके किसी दूसरे पॉट में गिर जाए तो वो वहाँ से नया डेवलप हो जाता है। तो ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। मैंने पानी का बता दिया कि इसे पानी बहुत कम चाहिए, तो इसे आप अल्टरनेट डेज करके पानी देंगे तो भी चलेगा। पहले आप देख लीजिए उसकी ऊपर की लेयर मिट्टी की एटलीस्ट वन इंच तक उसकी पानी सूख जाए तो ही आप पानी डालिए। अब हम मिट्टी की बात करते हैं तो मिट्टी इसकी ऐसी बनाए जिसमें पानी होल्ड ना करे। अगर पानी होल्ड करेगा तो इसकी जड़ें जो हैं सूखने लगेंगी। तो आप इस नॉर्मल गार्डन सॉइल में भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप उसमें 20 टू 30 परसेंट सैंड मिक्स कर देंगे तो बहुत ही अच्छा, उससे क्या होगा कि उसका ड्रेनेज बहुत अच्छा होगा, पानी रुक नहीं पाएगा, जितना चाहिए प्लांट को उतना ही एब्जॉर्ब करेगा, बाकी का पानी ड्रेन हो जाएगा। एक और ज़रूरी बात इस प्लांट की ये है कि आप इस प्लांट को छोटा पॉट दें, बड़ा पॉट ना दें, क्योंकि इसकी जो रूट होते हैं वो ज़्यादा स्प्रेड नहीं होते, छोटे-छोटे रूट होते हैं, तो इसे ज़्यादा बड़ा पॉट ना दे, छोटा सा हैंगिंग बास्केट में सबसे बेस्ट है, हैंगिंग बास्केट में इसको लगाएं। और पानी देने का तरीका कई लोग गलत तरीके से देते हैं, सीधे बीच में से डाल देते हैं। पानी जब आप देते हैं तो पॉट के चारों साइड घुमा के दीजिए, जिससे कि चारों साइड आपके रूट जो है सभी को पानी मिले। कहीं ऐसा ना हो कि एक साइड दिया आप वहाँ से ड्रेनेज हो गया, दूसरा साइड उसे पानी मिला ही नहीं। तो आप चारों साइड घुमा करके पानी उसको प्लांट को दीजिए।
अब अगर आप बुशी बनाना चाहते हैं प्लांट को, तो जब छोटा प्लांट रहता है तभी आप ऊपर से पिंचिंग करते रहे। जहाँ से आप पिंच करेंगे, जहाँ से आप उसको कट करेंगे, वहाँ से दो से तीन ब्रांचेस अलग-अलग निकलने लगेंगे। तो आप पिंच ज़रूर कीजिए। कई लोग छोड़ देते हैं, लंबा लंबा होते जाता है, तो जब तक उसकी कटिंग नहीं करेंगे तो वहाँ से घना कैसे हो पाएगा, सिर्फ लंबा तन, लंबा नीचे की ओर लटकते रहेगा। पिंचिंग समय समय पे करते रहिए जिससे कि वो वहाँ से डेवलप हो और नए नए ब्रांचेस निकालते रहे। मैंने तो अपने इस प्लांट को नॉर्मल गार्डन सॉइल में ही लगाया है, मुझे सैंड नहीं मिल पाया था तो डायरेक्ट गार्डन सॉइल में लगाया और ये बहुत ही अच्छा डेवलप हुआ है क्योंकि मैंने इसकी ड्रेनेज बहुत अच्छी रखी है। अब खाद की बात करें तो आप चाहे तो, मैं वैसे तो घर का बना हुआ होममेड लिक्विड फर्टिलाइज़र देती हूँ। अगर आप चाहें तो गोबर खाद या कोई भी वर्मी कंपोस्ट महीने दो महीने में एक मुट्ठी आप उसमें डाल सकते हैं। पर ध्यान रखें कि जब मिट्टी तैयार करते हैं तो कोकोपीट उसमें ऐड ना करें, क्योंकि कोकोपीट जो है वो पानी होल्ड करता है और उसके बाद फिर आपके जड़ों को वो सड़ना शुरू करा दे, शुरू कर देगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ जिस प्लांट को मैंने कम धूप में रखा है, मतलब इस प्लांट को सुबह की एक से डेढ़ घंटे की सनलाइट मिलती है और आप देख सकते हैं इस प्लांट की खूबसूरती, एक छोटा सा डब्बा में लगा हुआ है और ये कितना घना, कितना बुशी दिख रहा है आपको। इसमें मैं कुछ भी ऐड नहीं करती, बस घर का बना हुआ होममेड लिक्विड फर्टिलाइज़र बस, और कुछ नहीं, किचन वेस्ट से बना हुआ वो फर्टिलाइज़र है। तो आपने देखा जिस प्लांट को मैंने फुल सनलाइट में दे रखा है और जिस प्लांट को सिर्फ सुबह की एक घंटे दो घंटे की धूप मिलती है, दोनों में कितना डिफरेंस है। जबकि मैंने उसे बड़ा पॉट दिया, इसे थोड़ा छोटा पॉट दिया, फिर भी इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी है। इस प्लांट को मल्टीप्लाई करना बहुत ही इजी है। आप चाहें तो जब आप ट्रिमिंग करते हैं, प्रूनिंग कर रहे हैं प्लांट को, तो वहाँ से तोड़ करके दूसरे गमले में नीचे की दो तीन पत्तियाँ निकाल करके आप कोई भी नॉर्मल गार्डन सॉइल में डाल दीजिए और ऊपर से ढक दीजिए। एक डेढ़ हफ्ते के अंदर आपको बहुत ही अच्छा ग्रोथ दिखने लगेगा। और फिर भी इतना कुछ करने के बाद भी अगर आपके प्लांट का ग्रोथ अच्छा नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा सा केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं, एन पी के नाइनटीन नाइनटीन नाइनटीन। उसमें आप एक चम्मच एप्सम सॉल्ट मिक्स कर दीजिए। उससे क्या होगा कि अगर आप एप्सम सॉल्ट मिक्स करेंगे तो वो जो अगर केमिकल फर्टिलाइज़र थोड़ा हार्ड अगर रहेगा तो वो एप्सम सॉल्ट उसको बैलेंस कर देगा।
तो देखा आपने कितना थोड़ा सा केयर में कितना अच्छा डेवलप हुआ ये प्लांट। मैंने क्या गलती की थी, सिर्फ मैंने इस प्लांट को फुल सनलाइट में रखा था, बाकी सब कुछ मैं सेम वही फीडिंग देती थी जिस प्लांट को सिर्फ सुबह की एक से डेढ़ घंटे की धूप मिलती है और इस प्लांट को सिर्फ फुल टाइम सनलाइट में था। इसलिए इस प्लांट के प्लेस जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो थोड़े से केयर पे आप अपने इस प्लांट को बहुत खूबसूरत बना सकते हैं। पानी का ध्यान रखिए, लोकेशन का सबसे ज़्यादा ध्यान रखिए। टाइम टाइम पे थोड़े थोड़े समय पे आप इसकी ट्रिमिंग करते रहिए जिससे कि ये बुशी बनते रहे। और पॉट इसे छोटा दीजिए, पॉट बड़ा ना दे। और एक बात और, इस प्लांट को एक यूनिक तरीके से कैसे ग्रो कर सकते हैं वो मैं अगले वीडियो में आपको दिखाऊंगी, क्योंकि वो अभी-अभी मैंने लगाया है, थोड़ा और बड़ा हो जाएगा तो फुल डिटेल के साथ पूरा वीडियो बना के फिर मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और आने वाले वीडियो के लिए आप बेल आइकन दबा दीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और इस वीडियो में कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में इस टैंगल हार्ट को कैसे यूनिक तरीके से आप लगा सकते हैं, छोटे से छोटे जगह में बहुत ही बुशी कैसे कर सकते हैं। आने वाले वीडियो का इंतज़ार कीजिए। तब तक हैप्पी गार्डनिंग।